Hi guys, welcome to the channel AB classes. मेरा नाम है mahabir, आपका चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के वीडियो में मैं लेकर आया हूँ मॉक टेस्ट 2। इससे पहले मैंने मॉक टेस्ट 1 भी कराया था, जो कि आपको प्लेलिस्ट में जाके मिल सकता है। तो वीडियो के नीचे लेफ्ट साइड में आई बटन होगा, आई बटन पर क्लिक करें और ऊपर प्लेलिस्ट में जाके आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। वीडियो में मैंने 35 सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए हैं, जो कि जीके, करंट अफेयर्स, साइंस सभी शामिल होंगे। ये वीडियो पूरा RRB NTPC, group d सभी के ऊपर आधारित होगा। तो ये क्वेश्चन मैंने ऐसे लिए हैं जो कि सिर्फ रेलवे ही नहीं, बाकी सभी एग्जाम जैसे एसएससी, सीएचएसएल, mts, एमपी पटवारी, स्टेट पीसीएस, दरोगा अभ्यर्थी सभी के लिए लाभदायक होंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें। चैनल में जो नए हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें जल्द से जल्द मिले और उन्हें कोई खोजने में दिक्कत ना हो। तो गाइस चलते हैं क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, कितने शहरों में महाराजा जयसिंह द्वितीय ने जंतर मंतर का निर्माण कराया था? एक, दूसरा पाँच, तीसरा चार, चौथा आठ। पाँच सेकंड का टाइम दूंगा। सही आंसर पाँच, इसका सही आंसर पाँच है। तो इससे जुड़े कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो महाराजा जयसिंह द्वितीय ने, सवाई जयसिंह द्वितीय ने पांच जगहों पर जंतर मंतर का निर्माण कराया था। दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, वाराणसी, मथुरा। ये जंतर मंतर एक खगोलीय वेधशाला है। कुछ दिनों पहले एक, म, एसएससी के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि ये जंतर मंतर जो है ये क्या है, तो खगोलीय वेधशाला है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, टीपू सुल्तान मस्जिद कहाँ स्थित है? क्वेश्चन दूसरा है, टीपू सुल्तान मस्जिद कहाँ स्थित है? पहला मैसूर, दूसरा बेंगलोर, तीसरा कोलकाता, चौथा दिल्ली। सही आंसर कोलकाता। टीपू सुल्तान मस्जिद कोलकाता में है। नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन है, स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा कब की गई थी? पहला ऑप्शन 15 सितंबर 1905, दूसरा 7 अगस्त 1905, तीसरा 26 फरवरी 1906, चौथा 18 जुलाई 1906। पाँच सेकंड। सही आंसर है 7 अगस्त 1905। तो स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा 7 अगस्त 1905 को की गई थी। इसके बारे में कुछ देख लेते हैं। जुलाई 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन की घोषणा के बाद कुछ दिनों के भीतर ही पूरे बंगाल में विरोध का विरोध सभाएं आयोजित की गई थी, जिसमें विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया। 7 अगस्त 1905 को कोलकाता के टाउन हॉल में बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, प्रधानमंत्री कहाँ के पदेन अध्यक्ष होते हैं? प्रधानमंत्री कहाँ के पदेन अध्यक्ष होते हैं? डीआरडीओ, सीएलआरआई, तीसरा आईएसआरओ, चौथा सीएसआईआर। तो सही आंसर है C S I R. C S I R जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली है, प्रधानमंत्री जो है पदेन अध्यक्ष होते हैं सी एस I R के। नेक्स्ट पाँच क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में किस आई आई टी संस्थान की एक टीम ने कोरोन, कोरोन, क्वारंटाइन ऐप को लॉन्च किया है? पहला ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, दूसरा आईआईटी बॉम्बे, तीसरा आईआईटी कानपुर, चौथा आईआईटी हैदराबाद। सही आंसर क्या है? तो आईआईटी बॉम्बे। तो अभी हाल ही में कोरोना को देखते हुए आईआईटी बॉम्बे ने क्वारंटाइन ऐप को लॉन्च किया है। नेक्स्ट, निम्न में से सीईसी का पूर्ण रूप क्या है? सीईसी का पूर्ण रूप क्या है? पहला चीफ इलेक्शन कंट्रोलर, दूसरा सेंट्रल इलेक्शन कमिश्नर कमीशन, तीसरा चीफ इलेक्शन कमिश्नर, चौथा इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है चीफ इलेक्शन कमिश्नर। तो सीईसी का फुल फॉर्म क्या है? Chief election commissioner. Next question है क्वेश्चन नंबर सेवन, सबसे उष्म ग्रह कौन सा है? सबसे उष्म यानी गर्म ग्रह कौन सा है? पहला ऑप्शन है मर्क्यूरी, दूसरा वीनस, तीसरा मार्स, चौथा जुपिटर। तो इसका सही आंसर क्या है? वीनस। सबसे उष्म ग्रह कौन सा है? तो वीनस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, भारत के मुख्य न्यायाधीश जिन्होंने राष्ट्र राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का कार्यभार संभाला था। पहला मोहम्मद हिदायतुल्ला, दूसरा दीपक कुमार, तीसरा टी एस ठाकुर, चौथा शरद अरविंद बोबड़े। तो भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों कार्यभार संभाला था। सही आंसर है मोहम्मद हिदायतुल्ला। मोहम्मद हिदायतुल्ला ऐसे ऐसे मुख्य न्यायाधीश थे जिन्होंने राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का कार्यभार संभाला था। और ऑप्शन जो चौथा है शरद अरविंद बोबड़े, ये अभी वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश है जो कि सैंतालीसवें भारत के मुख्य न्यायाधीश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, शिक्षा का अधिकार को किस वर्ष मौलिक अधिकार में शामिल किया गया था? पहला अप्रैल 2010, दूसरा अप्रैल 2005, तीसरा जुलाई 2009, चौथा जुलाई 2008। तो पाँच सेकंड टाइम। सही आंसर क्या है? तो अप्रैल 2010। शिक्षा का अधिकार को अप्रैल 2001 अप्रैल 2010, इसका सही आंसर 1 अप्रैल 2010 होगा। ठीक है, मौलिक अधिकार में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, उच्च न्यायालय की प्रथम मुस्लिम महिला न्यायमूर्ति कौन थी? पहला ऑप्शन है न्यायमूर्ति एम फातिमा बीवी, दूसरा न्यायमूर्ति वी खालिदा, तीसरा बेनजीर इस्लाम, चौथा एम फारूक। सही आंसर क्या है?
सही आंसर है न्यायमूर्ति M Fatima Beevi. Next question number ग्यारह, लोकसभा में भारत के संविधान के अनुसार केंद्र शासित प्रदेशों के कितने सदस्य चुने जाते हैं? पहला इक्कीस, दूसरा बीस, तीसरा पंद्रह, चौथा बाईस। इसका सही आंसर क्या है? सही आंसर बीस है। लोकसभा में भारत के संविधान के अनुसार केंद्र शासित प्रदेशों से कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो बीस सदस्य चुने जाते हैं। तो इससे जुड़े कुछ देख लेते हैं। लोकसभा में भारत के संविधान के अनुसार केंद्र शासित प्रदेशों से अधिकतम बीस सदस्य चुने जाते हैं, बीस सदस्य हो सकते हैं। लोकसभा में जनता, लोकसभा एक जनता की सभा है, ये लोगों द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। लोकसभा में अधिकतम पाँच सौ बावन सदस्य हो सकते हैं, जो पाँच सौ तीस राज्यों से, बीस केंद्र शासित प्रदेशों से, दो आंग्ल इंडियन, दो आंग्ल इंडियन चुने जाते हैं। दोस्तों अगर मैं धीरे बोल रहा हूँ तो आप इस वीडियो को थोड़ा इसका ये बढ़ा सकते हैं, स्पीड बढ़ा सकते हैं, या फिर अगर मैं तेज़ बोल रहा हूँ तो आप इसे स्लो करके भी देख सकते हैं, या वीडियो को पॉज करके आप आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, दिल्ली में संसद भवन का निर्माण कब हुआ था? दिल्ली में संसद भवन का निर्माण कब हुआ था? पहला अठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ, दूसरा उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बीस, तीसरा उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ सत्ताईस, चौथा उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ छप्पन। सही आंसर उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ सत्ताईस। इससे जुड़े कुछ देख लेते हैं। संसद भवन का निर्माण दिल्ली में उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ सत्ताईस के बीच कराया गया था। इसका डिज़ाइन सर एडविन लुटियंस ने दिया था। इसका उद्घाटन वाइसराय लॉर्ड इरविन ने उन्नीस सौ सत्ताईस में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, इनमें से भारत की स्वतंत्रता से पहले कौन सा राज्य सबसे बड़ा सामंती राज्य था? इनमें से भारत की स्वतंत्रता से पहले कौन सा राज्य सबसे बड़ा सामंती राज्य था? तो पहला त्रावणकोर, दूसरा मैसूर, तीसरा हैदराबाद, चौथा कोलकाता। सही आंसर है हैदराबाद। नेक्स्ट, अच्छा इससे क्वेश्चन, इससे जुड़े भी कुछ देख लेते हैं। भारत के स्वतंत्रता से पहले सबसे बड़ा सामंती राज्य हैदराबाद था और स्वतंत्रता के बाद ऑपरेशन पोलो, ऑपरेशन पोलो जो कि उन्नीस सौ अड़तालीस के तहत भारतीय संघ में शामिल किया गया था। तो देख सकते हैं भारत के स्वतंत्रता से पहले सबसे बड़ा सामंती राज्य जो हैदराबाद था और स्वतंत्रता के बाद इसे ऑपरेशन पोलो उन्नीस सौ अड़तालीस के तहत भारतीय संघ में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, राष्ट्रीय गणित दिवस मैथ डे कब मनाया जाता है? बाईस दिसंबर, तेईस दिसंबर, चौबीस दिसंबर, पच्चीस दिसंबर।
सही आंसर 22 दिसंबर। नेक्स्ट पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। दोस्तों मैंने सभी तरह के क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए हैं, ठीक है, जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप इस वीडियो को बहुत अच्छे से देखिए और वीडियो का एक भी क्वेश्चन स्किप मत करें और वीडियो को पूरा देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मिरी पहाड़ियाँ या पटकाई की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? मिरी पहाड़ियाँ या पटकाई की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? पहला उत्तराखंड, दूसरा सिक्किम, तीसरा अरुणाचल प्रदेश, चौथा हिमाचल प्रदेश। सही आंसर क्या है? तो अरुणाचल प्रदेश। पटकाई की पहाड़ियाँ अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह, अब यहाँ से साइंस स्टार्ट होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, कार्बनिक अपशिष्ट को वायु की मौजूदगी में अपघटित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? पहला संक्षारण, दूसरा भस्मीकरण, तीसरा ऑक्सीकरण, चौथा अवशोषण। सही आंसर क्या है? तो भस्मीकरण। तो कार्बनिक अपशिष्ट को वायु की मौजूदगी में अपघटित करने की प्रक्रिया को भस्मीकरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह, किसी शुष्क सेल, ड्राई सेल मतलब शुष्क सेल जो कि ड्राई सेल है, विद्युत का उत्पादन, विद्युत का उत्पादन होता है। तो पहला ऑप्शन है रासायनिक ऊर्जा से होता है, दूसरा ऊष्मीय ऊर्जा से होता है, तीसरा यांत्रिक ऊर्जा से होता है, चौथा नाभिकीय ऊर्जा से होता है। तो इसका सही आंसर क्या है? रासायनिक ऊर्जा से होता है। मतलब किसी शुष्क सेल में विद्युत का उत्पादन होता है, रासायनिक ऊर्जा से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह, हेलोजन में सबसे अभिक्रियाशील तत्व कौन सा है? हेलोजन, हेलोजन क्या है? तो हेलोजन जो है पीरियोडिक टेबल में वर्ग में जो सत्रहवां वर्ग होता है उसे हेलोजन ग्रुप कहते हैं। आप अगर, अगर आप लोग बोलेंगे तो मैं इस पर भी एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को पहले सॉल्व करते हैं। तो हेलोजन में सबसे अभिक्रियाशील तत्व कौन सा है? पहला फ्लोरीन, दूसरा क्लोरीन, तीसरा ब्रोमीन, चौथा आयोडीन। सही answer fluorine. Next question number nineteen, किसी तत्व के तुल्यांकी भार तथा संयोजकता के गुणनफल को क्या कहते हैं? किसी तत्व के तुल्यांकी भार तथा संयोजकता के गुणनफल को क्या कहते हैं? नेक्स्ट, इसका ऑप्शन है वाष्पन घनत्व, दूसरा सापेक्ष ताप, तीसरा परमाणु भार, चौथा अणुभार। सही आंसर परमाणु भार। तो तुल्यांकी भार तथा संयोजकता के गुणनफल को परमाणु भार कहते हैं। दोस्तों कोई भी क्वेश्चन में अगर क्यूरी होगी तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बीस है, मनुष्य के कपाल में हड्डियों की संख्या क्या होती है? पहला बीस, दूसरा उनतीस, तीसरा अस्सी, चौथा एक सौ साठ।
तो मनुष्य के कपाल में हड्डियों की संख्या, सही आंसर उनतीस, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन। मनुष्य के कपाल में हड्डियों की संख्या उनतीस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बिना निषेचन का फल का निर्माण, fruit production without fertiliser is called. पहला पार्थेनोजेनेसिस अनिषेचित जनन, पार्थेनोकार्पी अनिषेचित फलन, या एपोगैमी अयुग्मनन, या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर पार्थेनोकार्पी अनिषेचित फलन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस, गेहूं का दाना क्या है? मतलब गेहूं जो है, गेहूं का जो दाना है वो क्या कहलाता है? नेक्स्ट, तो इसका ऑप्शन देखते हैं, फ्रूट, दूसरा सीड, भ्रूण, ग्लूम। देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो फ्रूट यानी फल, गेहूं का दाना क्या कहलाता है? तो एक फल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस, साबुनीकरण प्रक्रिया में प्राप्त अल्कोहल क्या है? साबुनीकरण प्रक्रिया में प्राप्त अल्कोहल क्या है? पहला एथिल अल्कोहल, दूसरा मैथिल अल्कोहल, तीसरा कास्ट स्पिरिट, चौथा ग्लिसरॉल। सही आंसर क्या है इसका? ग्लिसरॉल। साबुनीकरण प्रक्रिया में प्राप्त अल्कोहल एक ग्लिसरॉल है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, किसी तत्व के रासायनिक गुण कौन प्रदर्शित करता है? पहला इलेक्ट्रॉन की संख्या, दूसरा प्रोटॉन की संख्या, तीसरा न्यूट्रॉन की संख्या, चौथा सभी। सही आंसर क्या है? इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने सारे तरह, हर तरह के क्वेश्चन को इसमें सिलेक्ट किया है। आप वीडियो को पूरा देखिए, पूरा वॉच करें, और एक बार में अगर याद ना हो तो इसे दो या तीन बार जरूर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, कांच क्या है? कांच क्या है? तो पहला द्रव, दूसरा कोलाइड, तीसरा अक्रिस्टलीय रवाहीन द्रव, चौथा क्रिस्टलीय ठोस। सही आंसर अक्रिस्टलीय रवाहीन द्रव, जिसे अतिशीतित द्रव भी कहते हैं। तो कांच जो है अक्रिस्टलीय रवाहीन द्रव कहलाता है। नेक्स्ट, अब यहाँ से करंट अफेयर्स स्टार्ट होता है, तो देखते हैं ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन नंबर छब्बीस, किस राज्य के मुख्यमंत्री को अभी हाल ही में हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से सम्मानित किया गया? पहला हरियाणा, दूसरा राजस्थान, तीसरा पंजाब, चौथा उड़ीसा। तो सही आंसर क्या है? इसका आंसर उड़ीसा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, नैस्कॉम के अभी वर्तमान में चेयरमैन कौन है? नैस्कॉम के नए चेयरमैन कौन चुने गए हैं? तो पहला संजय अरोड़ा, दूसरा यूवी प्रवीण राव, तीसरा अनुराग श्रीवास्तव, चौथा अजय बिसारिया।
सही आंसर इसका यूवी प्रवीण राव। तो नैसकॉम के अभी नए चेयरमैन चुने गए हैं यूवी प्रवीण राव। तो ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में अभी पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, डोपिंग की वजह से किस देश के वेट लिफ्टर खिलाड़ियों पर ओलंपिक 2020 में बैन लगा है? दोस्तों 2020 में ओलंपिक तो नहीं होने वाला है, ठीक है, 2021 में होगा, पर फिर भी इस पर अभी इन देशों पर बैन लग गया है। तो देख सकते हैं, पहला ऑप्शन थाईलैंड है, दूसरा मलेशिया, तीसरा ऑप्शन दोनों, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या है? दोनों, थाईलैंड और मलेशिया, इन दोनों देशों पर वेट, दोनों देशों के वेट लिफ्टरों खिलाड़ियों पर ओलंपिक 2020 में बैन लगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29, कोरोना वायरस के कारण एक महीने का आपातकाल लगाने वाला पहला देश कौन बना है? पहला इंग्लैंड, दूसरा चीन, तीसरा जापान, चौथा रूस। सही आंसर क्या है? तो जापान। कोरोना वायरस के कारण अभी हाल ही में एक महीने का आपातकाल लगाने वाला पहला देश बना है जापान। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, अंकटेड UNCTAD, UNCTAD की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश इस बीमारी से मंदी से प्रभावित नहीं होगा? जो अभी हाल ही में दोस्तों कोरोना वायरस पूरा फैला हुआ है, जिसके वजह से हम लोग लॉकडाउन के कारण घरों पर बैठे हैं, तो इस महामारी से जो है मंदी भी आने वाली है, तो इस मंदी से कौन सा देश जो है प्रभावित नहीं होगा? पहला चीन, दूसरा भारत, तीसरा दोनों, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर दोनों। इसका मतलब ये हुआ कि चीन और भारत जो है पूरे विश्व में चीन और भारत ही ऐसे देश है जो कि इस मंदी से प्रभावित नहीं होंगे, बाकी देश मंदी से प्रभावित होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, अभी हाल ही में किस राज्य में मोदी किचन की शुरुआत की गई है? हाल ही में किस राज्य में मोदी किचन की शुरुआत की गई है? तो पहला यूपी, दूसरा तमिलनाडु, तीसरा झारखंड, चौथा गुजरात। सही आंसर तमिलनाडु। तो मोदी किचन की शुरुआत तमिलनाडु में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, हाल ही में फीफा रैंकिंग में शीर्ष पर कौन सा देश रहा है? पहला इंग्लैंड, दूसरा रूस, तीसरा बेल्जियम, चौथा अमेरिका। तो फीफा रैंकिंग में शीर्ष पर रहा इस साल बेल्जियम। बेल्जियम जो है फीफा रैंकिंग में शीर्ष पर रहा, और अगर हम भारत की बात करें तो वह 108 नंबर पे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33, पर्यटन मंत्रालय ने विदेशों, विदेशी पर्यटकों के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? पर्यटन मंत्रालय ने विदेशी पर्यटकों के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो पहला स्टैंडर्ड इन इंडिया, दूसरा अतुल्य भारत, तीसरा पर्यटकों भारत, चौथा नन।
सही आंसर स्ट्रैंडेड इन इंडिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस। दोस्तों ये क्वेश्चन को आपको कमेंट में इसका आंसर देना होगा, ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका आंसर बताऊंगा। क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ। हाल ही में किस राज्य ने कोविड फार्मा कोविड फार्मा नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? यूपी, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, हैदराबाद। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क रहेगा। Next question.